Good morning students, welcome to your online classes. It's our computer class. Let's start it. बेटा आज हम करेंगे पेज नंबर नाइन पे आउटपुट डिवाइस। वैसे कल मैंने इसकी पीडीएफ आपको भेजी थी, आप वो भी ओपन कर सकते हो, उसमें देख सकते हो। आउटपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस के बारे में जानते हैं। ये हमारे बुक पे पेज नंबर नाइन पे है हमारे पास output device. Output device are use to display the data that we enter into a computer. Output device क्या है बेटा? Use to display the data that we enter into a computer. जो हमने Computer में इनपुट डाली है उसका डिस्प्ले देखने के लिए जो भी हम देखते हैं उसको क्या बोलते हैं हम? Output. And the result that we get after processing, और जो रिजल्ट आया हमारे पास प्रोसेसिंग का वो है हमारी आउटपुट। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था, हम डाटा Computer में डाल रहे हैं उसको बोलते हैं हम इनपुट। उसके बाद क्या होती है हमारे पास प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग के बाद जो भी रिजल्ट हमारे पास आता है उसे क्या बोलते हैं? आउटपुट। आउटपुट डिवाइसेस क्या होते हैं बेटा? जो उसको शो करते हैं। आउटपुट को शो करने वाले को क्या बोलते हैं? Output devices. आउटपुट क्या होती है? जो हमारा प्रोसेस किया हुआ डाटा होता है वो। सबसे पहले हमारे पास आउटपुट डिवाइस है monitor. The most common output device is monitor. सबसे ज़्यादा यूज़ क्या होता है बेटा? मॉनिटर। ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला आउटपुट डिवाइस है। It looks like a television. ये किसकी तरह दिखता है? एक टेलीविज़न की तरह, टीवी की तरह। The output that we get on a monitor is called soft copy. जो हमारे पास डिस्प्ले हो रही है उसे क्या बोलते हैं हम? Soft copy. जो भी आउटपुट हमें मॉनिटर पे दिखाई दे रही है उसे बोलते हैं soft copy. There are three types of monitor. Monitors कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप्स के, तीन तरह के मॉनिटर्स होते हैं हमारे पास। देखते हैं हम, पहला है हमारे पास C R T monitors are generally less expensive but consume more electricity. ये क्या है बेटा? ये टीवी की तरह दिखने वाला जो हमारा पहले वाला मॉनिटर होता था, ये क्या है? जनरली लेस एक्सपेंसिव, जे मतलब ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता ये, बट कंज्यूम मोर इलेक्ट्रिसिटी, लेकिन जो पावर है हमारी इलेक्ट्रिसिटी है, बिजली है, वो ज़्यादा खपत करता है। Both C R T and L C D monitor produce shape sharp images. जो हमारी एल सी डी मॉनिटर है, C R T monitor and L C D monitor है, वो क्या इमेजेस, शार्प इमेजेस शो करते हैं हमें। But L C D monitor have the advantage to begin much thinner, light lighter and consume less electricity. लेकिन ये क्या करते हैं बेटा? इलेक्ट्रिसिटी जो हमारी पावर होती है, बिजली होती है, उसे भी कम यूज़ करते हैं और जो मच थिनर एंड लाइटर होते हैं और लाइटली इसे हम उठा सकते हैं, कहीं भी लेके जा सकते हैं। The third type of monitor are L C D monitor. जो तीसरी टाइप का होता है वो क्या होता है? L C D monitor. These monitors look more or less same as L C D monitor. ये किसकी तरह होता है बेटा? एलसीडी मॉनिटर की ही तरह होता है। They have better picture quality and are much in demand than LCDs. इसकी डिमांड ज़्यादा है एलसीडी के मुकाबले, इसकी पिक्चर क्वालिटी एलसीडी के बजाय ज़्यादा क्लियर होती है, अच्छी होती है।
अगले पास हम आ, अगले हमारे पास स्पीकर्स ये हमारा सेकंड आउटपुट डिवाइस है speaker. Speaker are the speaker are the output device use to listen to music and sound effect from the computer. Speaker are the output device, ये आउटपुट डिवाइस है use to listen to music. किसके लिए यूज किया जाता है? लिसन म्यूजिक, म्यूजिक को सुनने के लिए, and sound effect from the computer, और साउंड को इफेक्ट करता है Computer पे। They may be built into the system unit और connected with the cables to CPU. ये किसके साथ कनेक्टेड होते हैं? एक वायर को, वायर के साथ, केबल के साथ, सीपीयू के साथ कनेक्टेड होते हैं, सीपीयू के साथ जुड़े होते हैं। अगले है हमारे पास third printer. It is an important important part of computer system. ये क्या है बेटा? एक इंपॉर्टेंट पार्ट है Computer सिस्टम का। It prints the output on to paper. जो हमारा रिजल्ट होता है उसे पेपर पे ये प्रिंट करता है। The printer copy is called hard copy. जो हमारे पास Computer में पड़ी होती है उसे क्या बोलते हैं हम? सॉफ्ट कॉपी। और जो प्रिंटर होके पेपर पे प्रिंट होके हमारे पास आती है वो क्या होती है? Hard copy. The most commonly used printers are dot matrix, inkjet and laser printers. ये हमारे तीन प्रिंटर यूज होते हैं हमारे दोबारा। सबसे पहले हमारे पास the dot matrix printer work like a typewriter and create the impression by striking on the paper. ये क्या करता है बेटा? ये इसकी पिक है, ये पेपर पे स्ट्रिक करता है, वन बाय वन उसे टाइप करता जाता है, जो भी हम टाइप करते हैं उसे प्रिंट करता जाता है। It is very noise noisy and do not produce high quality output. ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, उसकी जो क्वालिटी होती है वो ज़्यादा हाई नहीं होती, ठीक मीडियम क्वालिटी का ये प्रिंटर होता है। Dot matrix printer are not so common nowadays. आज के दिनों में ये ज़्यादा यूज़ नहीं होता। They give output only in black and white. ये आउटपुट कहाँ कैसे देता है बेटा? ब्लैक और वाइट। ये प्रिंटेड आउटपुट नहीं देता हमें, सिर्फ ब्लैक और वाइट आउटपुट ही हमें प्रोड्यूस करता है। आगे हमारे पास द इंकजेट प्रिंटर, ये इसकी पिक्चर है। The inkjet printer spray droplets to ink on paper to form the text and graphics. ये हमारे पास क्या करता है बेटा? ग्राफिक्स और टेक्स्ट को प्रिंट करता है। It is ideal for routine business work. ये रूटीन बिजनेस वर्क के लिए यूज़ किया किया जाता है। एंड पर्सनल डॉक्यूमेंट, जो हमारे पर्सनल डॉक्यूमेंट है उनके लिए ये हम यूज़ करते हैं। It can give output both in black and white and in colour. ये क्या करता है? ब्लैक एंड वाइट भी पिक्चर निकालता है, प्रिंट निकालता है और कलर प्रिंट भी हमें देता है। It it produce quality printer when used with special paper. It produce high quality. ये क्या करता है? हाई क्वालिटी हमें देता है प्रिंट्स की when used with special paper. और इसका पेपर क्या आता है? स्पेशल पेपर यूज़ किया जाता है। The laser printer use laser beams and dry ink to print.
ये लेज़र प्रिंटर है, क्या ड्राई इंक यूज़ करता है? टू प्रिंट के प्रिंट के लिए। It use mainly in publishing houses. ये कहाँ पे यूज़ होता है? पब्लिशिंग हाउस, यहाँ पर पब्लिश किया जाता है, ये पब्लिशिंग हाउस में यूज़ किया जाता है। It prints very fast and give high quality output. इसकी क्वालिटी अच्छी होती है और ये फास्ट प्रिंट करता है। It works like a photocopier. ये कैसे वर्क करता है? एक फोटोकॉपी मशीन की तरह। The laser printer cost more than inkjet printer. ये कॉस्टली होता है, इंकजेट प्रिंटर से ज़्यादा कॉस्टली होता है। आगे बेटा हमारे पास एक्टिविटी जोन, ये आपने खुद करना है। आपके घर में अगर पीसी है तो आप यूज़ कर सकते हो और ये स्टेप आपने फॉलो करने हैं। मैं आपको करवाती हूँ आगे प्रोसेसिंग डिवाइसिंग। प्रोसेसिंग डिवाइसिंग हम करेंगे कौन से होते हैं, मैंने पहले भी आपको बताया था। हम इनपुट डालते हैं, उस पर जो प्रोसेसिंग होती है उसके लिए जो डिवाइस यूज़ किया जाता है उसे क्या बोलते हैं? Processing device. Central processing unit, हमारे पास सबसे पहला प्रोसेसिंग डिवाइस क्या है ये बेटा? सीपीयू, जिसके फुल फॉर्म है central processing unit. In a human body the brain has an important role to play. हमारी बॉडी में क्या करता है ह्यूमन आदमी की बॉडी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करता है? उसका ब्रेन, उसका दिमाग। The activities that we perform are the result to results of signal that we receive from our brain. जो भी आप एक्टिविटी करते हैं उसका रिजल्ट, जो सिंगल रिजल्ट होता है वो कौन रिसीव करता है आपको? आपका ब्रेन, आपका दिमाग। Like likewise CPU is the brain of computer. जैसे हमारा ब्रेन अपना काम करता है, एक्टिविटीज़ करने में हमारी हेल्प करता है, वैसे ही कंप्यूटर का दिमाग किसे बोलते हैं? सीपीयू को। Where it is processed and store the information, perform calculation and send the result to the output device. जैसे पहले भी आपको पता है कि हम इसमें इनपुट डालते हैं, उस पर ये प्रोसेस करता है और जो इन्फॉर्मेशन स्टोर होती है उस पर प्रोसेसिंग करता है और हमें क्या देता है? रिजल्ट देता है, उसे क्या बोलते हैं? आउटपुट। आउटपुट डिवाइसेस के थ्रू ये हमें रिजल्ट देता है। It performs all the jobs that we order it to do. जैसे ही हम इसको हमारी इंस्ट्रक्शंस देते हैं, हम इसको प्रोवाइड करते हैं जो जो इंस्ट्रक्शन, जो जो डाटा उस पर प्रोसेस करता है और वैसे ही उस पर चलता है। It is also known as a system unit. एक कैसे चलता है? एक सिस्टम यूनिट की तरह। The CPU has mainly three parts. CPU के तीन पार्ट होते हैं। सबसे पहला होता है MU, memory unit. This unit store information temporarily और permanently according to our need. ये क्या करता है? C C M U memory unit ये होता है, ये इंफॉर्मेशन को टेम्परली और परमानेंटली यूज़ करता है, जैसे हमारी ज़रूरत होती है उसे वैसे ही ये स्टोर करता है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी इंफॉर्मेशन परमानेंट स्टोर हो तो परमानेंट स्टोर करता है, अगर हम चाहते हैं टेम्परेली स्टोर हो तो टेम्परेली स्टोर करके रखता है। A L U arithmetic law and logic unit, ये इसका सेकंड पार्ट है।
The unit perform all the arithmetic calculation and logic operation. जो भी हम Computer पे फार्मूलाज परफॉर्म करते हैं वो किसके द्वारा यूज़ किए जाते हैं? A L U, arithmetic and logic unit के द्वारा। थर्ड है हमारे पास C U, control unit. The control unit work like a traffic policeman. ये कैसे वर्क करता है? ट्रैफिक पुलिसमैन। जैसे एक ट्रैफिक वाला पूरी ट्रैफिक को कंट्रोल करता है, वैसे ही सी you computer के ऑल सिस्टम को कंट्रोल करके रखता है। And manage all the operations of a computer. जो भी Computer पे ऑपरेशन होते हैं उसे ये कंट्रोल करता है, अपने अंदर कंट्रोल करके रखता है, उसे कंट्रोल में एक सीक्वेंस वाइज चलाता है। ये था हमारा प्रोसेसिंग डिवाइस। इसके तीन पार्ट थे, M U memory unit, A L U arithmetic and logic unit, और थर्ड पार्ट था इसका सी you control unit. इस पिक्चर से आपको क्लियर हो जाएगा इनपुट डिवाइस, हमने इनपुट डाली, memory unit, control unit, A L unit, इस पे ये सी पी यू हमारा, इस पे प्रोसेसिंग हुई, हमारे पास क्या आया? आउटपुट, हमारा रिजल्ट आउटपुट डिवाइस के थ्रू। इसके साथ बेटा हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। इस चैप्टर का रिकैप ऑफ चैप्टर हम कर लेते हैं। इस चैप्टर में हमने क्या किया, रीड आउट किया, उसके बारे में हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं। फिर a computer system perform three basic function. Computer कितने फंक्शन परफॉर्म करता है? Three, input, processing and output. The physical part of a computer that can be touch and seen are called hardware. जो भी Computer के फिजिकल पार्ट्स हैं जिनको हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसे क्या बोलते हैं? हार्डवेयर। आगे हमारे पास set software is a set of instruction that enable the hardware to work in the desire manner. जो भी इस पे वर्क किया जाता है बेटा, जो सॉफ्ट जिसे हम टच नहीं कर सकते, वो क्या है हमारा software devices. Devices through which we enter data and instruction into the computer are called input device. जो भी हम इंस्ट्रक्शंस और डाटा Computer में डालते हैं उसे क्या बोलते हैं? इनपुट डिवाइसेस, जिसके थ्रू हम डालते हैं। Devices that display input and the and result which we get after processing are called output device. और जो डिवाइसेस हमें इनपुट जो हमने डाल लिया उसका रिजल्ट शो करते हैं उसे क्या बोलते हैं? Output devices. A C P U has three parts. C P U के कितने पार्ट्स होते हैं? थ्री, जो हमने अभी किए हैं। सबसे पहला है हमारे पास M U memory unit, second A L U arithmetic and logic unit, third था हमारे पास सी you control unit. इस चैप्टर में हमने ये सब किया है। अब आगे आपने बेटा ब्रेन एक्सरसाइज हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, लेकिन एक बार इसको रीड आउट जरूर।